हेलो वेलकम तो मैंगनेटिक स्टेडी क्रेटिंग देवेज आफ क्रेकिंग एसेज़ी एक्जाम तो आज हमारा जो लेक्चर है लेक्चर नमबर टू है केमिस्ट्री का तो लेक्चर नमबर टू से पहले मैं लेक्चर नमबर टू को लेक्चर नमबर टू को अंडरस्टेड करने के लिए हमें लेक्चर नमबर वन पर जरूरी जाना पड़ेगा यानिकि जो जिसने लेक्चर नमबर वन नहीं सुना है वह लेक्चर नमबर वन पहले सुन ले तो हमने उसमें क्या पढ़ा था पहले हमने पढ़ा था matter matter की कुछ properties matter की कुछ properties और यह जो properties हैं यह आज हमारे काम आएगी जिसने यह नहीं सुना तो उसको एक दूसरा lecture समझ नहीं आगा बता रहा हूं में properties जो हमने वहां पर पढ़ी matter की वह आज हमें use होगी clear फिर हमने क्या पढ़ा कि types of मैंने क किने क्तने gibt numbers हैं हमने इंपको और मैंने आपको और बता दी जिसको हमने तो यहां तक हमने complete किया था लेक्शा नयंपन उसके बाद हमने क्या पर पढ़ा था उसके abund Hammam हमने clear किया अब आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ेंगे हम तो आगे हम क्या पढ़ेंगे आज इसमें हम पढ़ेंगे सिटेट साफ मैटर को change करना change करने का क्या मतलब है कि क्या हम solid को liquid में change कर सकते है liquid को gas में change कर सकते है या reverse possible है यह बहुत ही important topic है तो आज का जो हमारा topic रहेगा वो रहेगा change change of state change of state क्या रहेगा हमारा topic change of state clear now इसी को आगे ले जाएंगे हम तो change of state में हम दो तरीके का change पढ़ेंगे एक तरीका होता है change कि आफ प्रेशर यानि कि अगर हम प्रेशर को change कर सके क्या state change हो जाएगी solid liquid liquid solid या gas या gas liquid में convert हो जाएगा इसी तरह दूसरा है change of temperature यानिकि temperature के change करने से क्या state change हो सकती है clear तो दोनों पढ़ेंगे हम इसमें तो सबसे पहले हम देखेंगे pressure क्योंकि छोटा सा topic है यह temperature थोड़ा सा ठीक ही मतलब इसकी लेंगे थोड़ी सी ज्यादा ही है तो change up pressure करने से क्या होगा अगर आप याद रखोगे इसमें on increasing temperature sorry on increasing pressure अगर आप pressure को increase करोगे साथ साथ क्या करना पड़ेगा आपको साथ साथ आपको temperature को decrease करना पड़ेगा temperature को decrease करना पड़ेगा अगर आपने pressure को increase किया temperature को decrease किया देन तो होगा क्या देन गैस can be converted into liquid हम gas को liquid में convert कर सकते हैं और liquid को solid में convert कर सकते हैं क्या चीज़? gas को liquid में convert करेंगे और liquid को solid में तो इस process को कहते हैं liqueification क्या कहते है? liqueification का क्या मतलब होता है? gas को liquid में convert करना और इसको क्या कहते है? इसको कहते है solidification तो यह द्यान रहे, इसको भी solidification ही कहते हैं, क्योंकि हमने क्या किया, liquid को solid में convert किया, चाहे आप pressure से करोगे, या temperature से करोगे, दोनों में इसको solidification ही बोलते हैं, clear, तो यह था change of pressure की वज़े से हम change state कर सकते हैं, clear, तो मैंने कहा हाँ कर सकते हैं, लेकिन खाली only pressure को change करने से state change नहीं होगी, temperature को decrease करना पड़ेगा इसमें, और pressure को increase करना पड़ेगा, तब आप यह चीज़ें possible कर सकते हैं, कि gas को liquid में और liquid को solid में convert कर सकते हैं, clear, आगे बढ़ते हैं, अब हम क्या देखेंगे, हम देखेंगे change in temperature, क्या देखेंगे, change in temperature, सबसे पहले हम देखेंगे, इसमें change in temperature में, क्या हम solid को liquid में convert कर सकते हैं, solid को किसमें convert करना पड़ेगा, लिक्विड में, और इस process को कहते हैं fusion, क्या कहते हैं, इस process को fusion, तो fusion क्या process है, fusion is a process in which solid is converted into liquid, by increasing temperature of a substance, clear, या material, यह समझाए, fusion किसको कहते हैं, solid को liquid में change करना, by increasing temperature, तो ध्यान रहें, जब आपको solid को liquid में change करना पड़ेगा, तो आपको क्या करना पड़ेगा temperature को increase क्लियर जब आप temperature को increase करोगे तो solid liquid में change हो जाएगा अब इस temperature increase करने से होता क्या है होता ये है कि kinetic energy of particles जो होती है जो particles के पास energy होती है ये मैंने फिर्स्ट लेक्चर में पढ़ाया था properties of matter में काइनिटिक अनर्जी आफ पार्टिकल इस क्या होती है वह इंक्रीज हो जाती है जब यह काइनिटिक अनर्जी इंक्रीज होती है तो मैंने कहा था इंटर पार्टिकल डिस्टेंस जो होती है इंटर पार्टिकल डिस्टेंस यह भी इंक्रीज होती है क्या चीज यह भी इंक्र और इंटर मॉलिकूलर डिस्टेंस जो होती हैं इंटर मॉलिकूलर फोरस जो होता है वो वीक हो जाता है कम हो जाता है क्लिER? और होगा इसे क्या? इसे होता है कि SOLID MELT हो जाता है क्या होता है? solid melt और ये CONVERT हो जाता है किसमे Liquid alcanz कि मैंने आप को पूरी थोरी बता दी किसमे solid помог किस الر마ट को जाएगा किस्क वज़े से temperature के चेंज होने की वज़े से तो होता क्या है actual में चमपरेचर इंक्रीज करेंगे हैं तो काइनिटिक एनरजी आफ पार्टिकल इंक्रीज हो जाएगी जिन पार्टिकल इसने सॉलिड बनाया था उन पार्टिकल की काइनिटिक एनरजी इंक्रीज हो जाएगी इंक्रीज होने से क्या होगा इंटर पार्टिकल डिस्टेंस भी इ किसमे हो जाता है लिक विड में अब यहांपर एक पॉ singular हमें डिफाइन करना है को पर आपको याद रिखना पर डिशओ्स Nah. काफी important terms है जो आपको याद रखने है melting point किसको कहेंगे हम शबाश यह तो temperature यह न है it is the temperature the temperature the temperature at which at which solid melts at which solid melts to become liquid at atmospheric pressure यापको pressure increase degrees नहीं करना है जो atmosphere का pressure है वही रखना पड़ेगा और उस समय क्या है उस temperature को हम क्या कहेंगे melting point जिस temperature से solid melt हो जाता है किसमे liquid में clear हुआ है तो एक और चीज़ यहाँ पर मैं आपको यह बताने जा रहा हूँ melting point क्या चीज़ है तो melting point actual में होता है indication क्या होता है indication यह किसका indication होता है sitring indication of sitring indication of sitring of forest sitring of forest between particles between particles clear between particles of solid between particles of solid यह एक इंडिकेशन होता है है इंडिकेट करता है कि solid में जो पार्टिकल के बीच की जो forest की sitring ते वह कितनी मजबूत है वह कितनी है तो यह indication होता है इसका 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 आप लोगों ने सुना होगा कि melting point of water 15 Kelvin और यह जो है यह बन जाता है melting point of ice क्या बन जाता है melting point of ice इतना clear हुआ अब कुछ सेकंड तो आप सिक्रीन शाट ले सकते हो उसके बाद इसको कापी करके वह सिक्रीन शाट डिलीट भी कर सकते हो मैंने भी कहा कि water जो है sorry ice का जो temperature है melting point है two hundred 73.16 Kelvin clear यह किसका temperature है water का melting point ice का melting point clear अब जब अगर मेरे पास ice है यह मेरे पास ice है तो ice क्या चीज़ा है यह solid है यह solid है इसको convert करना है किसमें liquid में यानि कि water में convert करना है और water क्या चीज़ा है liquid तो मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे का temperature जो temperature ice का है वह है minus 10 degree Celsius clear और जब यह convert हो जाएगा liquid में watch water में convert हो जाएगा उसके बाद इसका temperature water का temperature कितना होगा तो वो भी minus 10 डिग्री Celsius होगा अब आपको गए मुझे तो temperature इसमें हीट देने पड़ी मुझे temperature राइस करना पड़ा temperature बढ़ाना पड़ा तो वो temperature या heat कहा गई वो temperature या heat कहा गई तो यहन रहे इसमें यह पोइंट याद रखोगे थेंप्रेचर ने मैंने में थेंप्रेचर ग्यूरिंग चेंज आफ टेट जहर जूरिंग चेंज आफ सेट shepherd li Man auding सेंप्रेचर सेंब रहता है इन मेटी रिया in material because heat is used to change the state and is called latent heat अब देखो, मैंने कहा था, माइनस 10 डिग्री है ice है, और जब इसने क्या किया water में convert हुआ, तो water का भी temperature कितना रहेगा माइनस 10 डिग्री सलसेसी, अब जो मैंने amount of heat दी, जो मैंने temperature raise किया वो कहा चला गया, वो उसने क्या किया उसने इसको convert किया water में, खाली convert किया इसका temperature increase नहीं किया इसका temperature increase नहीं किया खाली क्या किया, इसको इसकी state को change किया clear वाएं, तो इसका temperature और इसका temperature same रहेगा, और वो जो heat है जिसकी वज़े से ये conversion हुआ, उसको कहते है latent heat, L-A-T-E-N-T latent heat, तो क्या चीज़ है latent heat, अगर मैं आपको कहूँगा हम क्या करेंगे, इसके लिए fusion process के लिए, हम पढ़ रहे है fusion process, हम क्या पढ़ रहे है fusion process, fusion process के लिए अगर मैं आपको कहूँ, latent heat of fusion आप define करोगे, तो वो definition क्या बन जाएगे, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यहां पर amount of heat required to change 1 kg amount of heat required to change 1 kg of solid into liquid at atmospheric pressure at atmospheric pressure, at this melting point is known as latent heat of fusion यानि कि वो amount of heat जो जिसने क्या किया solid को liquid में change किया खाली change किया, temperature राइज नहीं हुआ no rising temperature no rising temperature clear, खाली solid को liquid में change किया लेकिन हमें heat देनी पड़ी हमें energy देनी पड़ी, हमें temperature राइज करना पड़ा और उसकी वज़े से क्या हुआ, solid liquid में change हुआ, उस चीज को हम कहेंगे latent heat of fusion क्या चीज, latent heat of fusion अगर अगर temperature राइज हुआ होगा, liquid का तो वह latent heat of fusion नहीं कहलाएगा clear, तो खाली क्या होना है, solid को liquid में change होना है with no rise of temperature तो उस amount of heat को हम क्या कहेंगे latent heat of fusion clear, अब यह कुछ points थे किसके बारे में solid को liquid देनी कि fusion के बारे में अब next पर आते हैं हम liquid को gas में convert करने के लिए जब हम liquid को gas में change करें with increase in temperature तो उस process को कहते हैं vaporization clear, क्या कहते हैं इसको vaporization तो इसमें वही चीजें होती हैं जो अभी मैंने कहा था कि अगर हम temperature को increase करें temperature को क्या करना है temperature को increase करना है increase करने से क्या होगा kinetic energy और ज़्यादा increase हो जाएगी kinetic energy increases more और ज़्यादा increase हो जाएगी तो इसका क्या मतलब है distance inter particle distance जो होगी inter particle distance वो और ज़्यादा increase होगी as computer अभी जो मैंने कहा था किसमें future में अब यहाँ पर और ज़्यादा increase होगी जब और ज़्यादा increase होगी तो फोरस जो मैंने कहा था inter molecular inter atomic inter molecular force वो और ज़्यादा weak होगा और होगा क्या हम कहेंगे यहाँ पर melt नहीं कहेंगे बलके हम कहेंगे liquid जो है इसको क्या हुआ यह boil हुआ क्या हुआ boil हुआ और किसमें change हुआ gas में melt हो जाता है solid को melt बोलते हैं यहाँ पर liquid को boil करना पड़ता है तो वहाँ पर हमने melting point define के अब यहाँ पर क्या define करना पड़ेगा boiling point क्या चीज boiling point अब आप खुद ही बताओगे boiling point क्या चीज है तो यह वही है amount of temperature amount of temperature यह सीधे आप लिख़ीदे temperature boiling at atmospheric pressure is known as boiling point तो क्या चीज होता है temperature ही है यह और उस temperature से क्या होगा liquid boil हो जाता है atmospheric pressure is known as at atmospheric pressure is known as boiling point जैसे आप लोग ने water का boiling point सुना होगा that is 100 degree Celsius 100 degree Celsius तो अगर है 100 degree Celsius है तो आप लोग ने सुना होगा 373 Kelvin होता है तो यहां से आपको क्या मिलेगा यह होता है boiling point of water यह 100 degree Celsius यह 373 Kelvin तो इसमें मैं आपको एक formula बता देता हूँ आगे जाके जिसे आप यह temperature को convert कर सकते हो क्योंकि कभी कभी इस पर भी question आता है generalism है कि 20 degree कितने Kelvin होते हैं के लिए आपको मैं एक formula बता देता हूँ last में उस formula को आपको याद रखना है और आप किसी भी temperature को convert कर सकते हैं कैलवन को Fahrenheit को या rumor को या degree Celsius को आपस में इनको convert कर सकते हैं बहुत easy method हैं एक वैपराइजेशन लेटेंट हीट आफ वैपराइजेशन तो लेटेंट हीट आफ वैपराइजेशन को अब आप खुद ही डिफाइन करोगे क्या चीज़ है यह amount of heat amount of heat शाबश और यह amount of heat किसके लिए यूज होता है which is used which is used to convert which is used to convert liquid into gas without increasing temperature without increasing without increasing temperature of material temperature of material increase नहीं होगा खाली क्या होगा conversion होगा liquid किसमें convert हो जाएगा gas में convert हो जाएगा और उस amount of heat को कहेंगे हम लैटन तो ध्यान रहे है latent word जैस को हम बोल इसका जो meaning है वह होता है hidden यान कि यह वाली हीड जो है नहीं हो हो जाती है छुपी हुई होती है पता ही नहीं चलता है हो यह कहां गई इसको hidden बोलते है latent clear आगे बढ़ते हैं क्या कहा था मैंने अब कुछ processes जो है कुछ चेंज आफ सिटेट जिए वह डिरेक्टली होते हैं डिरेक्टली क्या क्या मतलब है मैंने कहा किये हम solid को solid convert हो जाता है liquid में clear liquid फिर convert करेंगे हम गैस में clear इसको कहते है fusion इसको क्या कहते है वैपोराइजेशन अब क्या ये possible है कि हम क्या करें कि हम directly solid को किस में convert करें gas में या gas को किस में convert करें solid में तो ये possible है हाँ ये possible है yes this is possible तो अगर आप solid को gas में convert करोगे gas को solid में convert करोगे तो इस process को कहते हैं sublimation क्या कहते है सब्लिमेशन, मैं यहाँ पर आपको एक डाइग्राम बनाऊँगा, वो डाइग्राम आप याद रखोगे, तो काफी एजी है, एजी डाइग्राम है, तो सॉलिड लिक्विड गैस, यह मैंने बना दी, जब सॉलिड लिक्विड में कनवर्ट हो जाएगा, इस प्रोसेस को हम क सॉलिड में कनवर्ट करेंगे, तो इसको कहते हैं सॉलिड इफिकेशन, क्या कहते हैं, सॉलिड इफिकेशन, अगर लिक्विड गैस में कनवर्ट करना है, इसको मैंने क्या था, वैपोराइजेशन, क्या कहते हैं, इसको वैपोराइजेशन, अगर गैस को लिक्विड में कन करना है तो इसको क्या कहते हैं इसको कहते हैं कंडन सेशन क्या कहते हैं इसको कंडन सेशन और अगर गैस को लिक्विड या लिक सॉलिड गैस सॉलिड को गैस या गैस को सॉलिड इन वर्स दोनूं या सॉलिड को गैस बनाना है गैस को सॉलिड बनाना है इन दोनों को कहते हैं स सरमुज को याद करके अब फूजन स्वाडिफ div केशन कंडेंश nhân वैपॉर एजीश और सवर मिशन जब आप लोगे का इसका accept कफ्यूजन बोलते हैं speculate को सॉलेडिपी केशन सब्सक्रू नो सबस्द कांडें मिशन तैंगे इस को बपर चीजए अब भी सहन आया होगा डारत तो पता चले गई होगे ना वैप्र एजेशन और एवपरेशन में एन तो वैपरेज़ेशन में हम यह कहते हैं लिक्विड लिक्विड गैस में कनवर्ट होगा लेकिन किस टंप्रेचर पर बॉइलिंग पॉइंट वाले टंप्रेचर पर किस पर बॉइलिंग पॉइंट वाले टंप्रेचर तो इवापरेशन में भी यही प्रॉसेस होता है लिक्विड गैस ही में कनवर्ट होता है लेकिन किस temperature पर, below boiling point पर, below boiling point यानि कि boiling point से पहले पहले जितना liquid gas में convert हो जाएगा, उस process को कहते हैं, evaporation, क्या कहते हैं, evaporation, clear, अब evaporation आप लोगों को समझ में आया होगा, क्योंकि आप लोगों ने पहले this, क्या कहते हैं, इसको boiling point पड़ा है, boiling point में आपने vaporization define किया, वो चीजें आ आप लोगों को याद रखने हैं, क्योंकि यह कभी कभी difference आता है, what is the difference between evaporation and, evaporation and vaporization, दो में के difference हैं, तो difference यही है, clear, अब कुछ point से वापरेशन, evaporation से related में आप कुछ points बताने जारा हो, वो points आप याद रखोगी, clear, कुछ points मैंने यहां पर आपको लिखाए हैं, किसके ब surface area होगा, उतना ज्यादा evaporation होगा, तो मैं इसके लिए example आपको दे रहा हूँ, जिसे आप लोगों को यह समझाएगा, जब आप लोगों को कोई कभडा सुखाना होगा, तो आप क्या करते हो, तो आप उसको फैलाते हो, spread them out, फैलाते हो, और उसे होगा, क्या, उसे वो जल dry हो जाता है, clear, तो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हम इसको फैलाने से क्या होगा, उसका surface जो होता है, surface area जो होता है, वो बढ़ जाता है, मेरे पास ये for example, ये कबड़ा है, ये फार गीला है, इसको सुखाना है, तो अगर मैं इसको ऐसे रखूं, इस तरह से रखूं, फिर ऐस रखने से क्या होगा, ये जल्द से जल्द सूख जाएगा, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि इवापरेशन जो है, इवापरेशन का क्या मतलब है, इसमें जो लिक्विड है, उसको गैस में कनवर्ट करना है, गैस में कनवर्ट करने से क्या होगा, इवापरेशन उसी को कहते है, किस तरह से हो जाएगा जब इसका surface आप बढ़ाओगे मैंने इसका surface बढ़ाया अब इसका क्या होता है कि इसकी जो evoperation है वह जल्दी जल्दी हो जाएगे और यह सूख जाएगा दूसरा चीज इट increases if temperature increase अगर आप temperature को बढ़ाओगे तो यह भी बढ़ जाएगा it increases with increase in wind speed अगर हावा तेज़ चल रहे हैं तो तब भी तो यह बढ़ जाएगा क्लियर जिन पार्टिकल के पास ज्यादा एनर्जी होते हैं वही तो बाग जाएंगे ना वह बाग जाएंगे ना वह बाग जाएंगे उसी को प्रासेस को कहते हैं आपरेशन भी क्या चीज़ है अल्रेडी उसके पास वाटर कॉंटेंट जाद है तो वह आपसे वाटर नहीं लेगा वह चीज़ों से वाटर नहीं लेगा इनक्रीजिस विद इनक्रीजिन विंड स्पीड तो यह मैंने अभी आपको बता दिया अब इवापरेशन से क्या हो जाता है इट को बताने जा रहा हूं वह चीज़ कि जब हम कोई चीज़ जैसे कि अगर आप लोग ने पैटरल अपने पाम में रखा तो पैटरल यहां पे कूलिंग एफ्ट ने देता है अब लगा कि को बता है या मैक्सिमम आप लोगों सुनाओंगा कि काटन अपने चाहें टो इस पहन आप लोगों को water droplets नजर आते हैं वो सब चीजें उन सब चीजों का reason जो है वो यह है अब जीसको समझते है particles आप लिक्विड अब्सॉर्ब energy देखो solid अगर आपको liquid को convert करना है किसमें liquid को convert करना है गैस में मैंने कहा था liquid particles को क्या देनी पड़ेगी particles को देनी पड़ेगी energy क्या देनी पड़ेगी energy तो इवापरेशन में यह एनर्जी हम क्या कहते हैं एवापरेशन में को energy टॉहम देते नहीं generally वह तो खुद ही लेते हैं कहा से लेते हैं आप्सारव एनरजी फ्रम सारोंडिंग अपने इर्ध गर्द से से एनरजी ले ते उसके बाद क्या कहते हैं? तो रिगें दे इनरजी लास्ट दूट्रिट इुश्ट होने से उस अनरजी को उनको वापस लेना पड़ेगा और इसकी वजह होता है कि दिस मेक सराउंडिंग कूल इसकी वजह से सराउंडिंग कूल हो जाता है यहां पर कुछ आमूंट अफ एनरजी थी और यह एनरजी लिकूड वाटर लिकविड ने लिकविड पारिकल ओटने यहां से energy ली अब यहां से जब energy ली तो यहां पर पहले energy थी अब यहां पर energy नहीं है तो energy नहीं है का मतलब क्या है energy नहीं होने का मतलब है यहां पर थोड़ी सी coldness आएगी क्या चीज़ आएगी coldness आएगी clear जब यहां पर air में coldness आएगी और उसी को कहते है दिस में के सरावनी कूल और इसी वज़े से ये पोर्शन जो सरावनी का हो जाता है ये क्या हो जाता है ये सरद हो जाता है कूल हो जाता है क्लियर हो आए आई होप आप लोगो ने ये गैट अप किया होगा अगर नहीं भी किया है गैट अप तो आप लोग कमेंट्स में इसमें आप क्या आएंगे वह पॉइंट्स भी आपको इसमें याद रखने चलो वह पॉइंट्स में आपको क्या करूंगा वह पॉइंट्स में आपको नो ऐसा है जो आपका मिटीरियल होगा टेलेग्राम चैनल जिसकी डेस्क्रिप्शन लिंक में उसके थू आपको प्रवाइड करूंगा सो मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए have a nice day